हेलो दोस्तों, और स्वागत है आपका TotalPrep UPSC channel में। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ फिफ्थ जून का रैपिड राउंडअप, जिसमें कि हम TheHindu की उन सारी न्यूज़ पे बात करेंगे जो कि UPSC prelims और बाकी एग्जाम्स के लिए MCQ पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। और साथ ही साथ हम स्टैटिक के भी उन पॉइंट्स को कवर करते हुए चलेंगे जिन पे कि इन न्यूज़ की वजह से क्वेश्चंस बन सकते हैं। वीडियो का टाइटल है सरलऔरSimple, क्योंकि हम हर इश्यू को एकदम बेसिक से कवर करेंगे और हमारी पूरी एनालिसिस एकदम सरल और सिंपल वे में आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए चलिए चलते हैं आज की पहली न्यूज़ पर। आज की पहली न्यूज़ है रिगार्डिंग इंडिया चाइना टॉक्स। जैसा कि आपको पता होगा गाइस, सिक्स जून को इंडिया और चाइना की लेफ्टिनेंट जनरल लेवल की टॉक्स शेड्यूल की गई हैं, जिससे कि लग रहा है कि ये पूरा इम्पास जो क्रिएट हुआ है, जो बॉर्डर पे इम्ब्रोग्लियो क्रिएट हुआ है, वो लेफ्टिनेंट जनरल लेवल की टॉक से ही सॉल्व होगा। तो ये इसके बारे में न्यूज़ आई है कि ये पहली, आज तक की सबसे पहली लेफ्टिनेंट जनरल लेवल टॉक्स हो रही है इंडिया और चाइना के बीच में। इसके पहले मेजर जनरल लेवल की टॉक्स हुई हैं। जनरली ब्रिगेडियर लेवल की टॉक्स अक्सर हर एक क्वार्टर में तीन महीने में एक बार होती रहती हैं, पर मेजर जनरल लेवल की टॉक्स पर भी ये मामला रिजॉल्व नहीं हो पाया। अब 6 जून को लेफ्टिनेंट जनरल लेवल की टॉक्स हो रही हैं और सबकी उम्मीद है कि इससे इंडिया और चाइना का ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसमें सिर्फ ईस्टर्न लद्दाख पे फोकस किया जाएगा, ऐसा न्यूज़ में मेंशन्ड है। तो लग रहा है कि सिक्किम पे शायद इसका मतलब है सिक्किम के नाकुला पास पे जो मामला बना है उस पे बात नहीं होगी। और ये टॉक्स कहाँ पर होंगी? तो ये टॉक्स होंगी चुसुल मोल्डो बॉर्डर पे। चुसुल इंडिया के साइड में है, मोल्डो चाइना के साइड में है। उस बॉर्डर पॉइंट पे चाइना के एरिया में ही ये कॉन्वर्सेशन होगी, ये मीटिंग होगी। तो इसके लिए देखिए सबसे इंपॉर्टेंट ये जिन जिन लोकेशंस की बात हो रही है अक्सर न्यूज़ में आ रहे हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियोस में भी आपको बताया है कि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इन सारे एरियाज़ को नॉर्थ से साउथ अलाइन करिए या ईस्ट से वेस्ट, वेस्ट से ईस्ट अलाइन करिए, इस तरह के क्वेश्चन ज़रूर आ सकते हैं। तो इसलिए मैंने आपके लिए इस मैप में जो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये सारे पॉइंट्स को नॉर्थ से साउथ अलाइन किया हुआ एक इमेज दे दिया है। आप ध्यान से देख लीजिए, इसको सेव कर लीजिए चाहे तो अपने फ़ोन पे, बीच-बीच में आप इसको रिवाइज करते रहिए, ज़रूर ये क्वेश्चन आएगा कि इन सारे पॉइंट्स को नॉर्थ से साउथ अलाइन करना है। देखिए दौलत बेग ओल्डी डीबीओ सबसे ज़्यादा नॉर्थ का पॉइंट है, उसके बाद गलवन रिवर उसके नीचे आती है, फिर Gogra post, Gogra post starting में न्यूज़ में नहीं आ रही थी, लेकिन अभी दो दिन से गोगरा पोस्ट पर भी बात हो रही है, तो वो भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। तीसरा, फिर चौथा पॉइंट है जो, अ, पेंगोंग लेक का फिंगर्स रीजन है। पेंगोंग लेक एक बूमेरैंग के शेप में है और वो लेक जगह जगह पे ज़मीन में घुस रही है, तो उनको फिंगर्स कहते हैं, ऐसे एक्सटेंशंस बने हुए हैं। तो वो फिंगर 4 तक इंडिया पेट्रोलिंग करता था और फिंगर 8 तक इंडिया का क्लेम है कि हमारा एरिया है, पर आज फिंगर 4 पे भी चाइनीज़ फोर्सेस खड़ी हैं, तो वो ये कहना चाह रहे हैं कि वो स्टेटस को को चेंज करेंगे। आज तक इंडियन फोर्सेस जहाँ पर थीं हम वहाँ तक इंडियन फोर्सेस को नहीं आने देंगे। तो ये बात गलत है, इंडिया इसको लेकर ऑब्जेक्ट कर रहा है और बहुत स्ट्रांगली कल की लेफ्टिनेंट जनरल लेवल टॉक्स पे ज़रूर इस पर बात होगी। और फाइनल सबसे साउथ का पॉइंट है डेमचौक, डेमचौक पॉइंट, अ, जो आप देख रहे हैं यहाँ पर। तो इन सारे पॉइंट्स को कैसे अलाइन करना है आप इसको एकदम याद कर लीजिए, ज़रूर एग्जाम में ये आने वाला है। Moving on to the next news के अनएम्प्लॉयमेंट रेट कम हुई है, ऐसा न्यूज़ में आया है। कितने परसेंट से कितने परसेंट हुई है आप उसको मेंस के लिए देख सकते हैं, अपने एक जनरल आइडिया बना के रखने के लिए। कहा जा रहा है पिछली बार जो आया था इसका डेटा वो था कि 40 साल में सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट रेट निकल के आई थी। इस बार माइनर उसमें चेंज हुआ है, थोड़ी सी कम हुई है, कोई बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ नहीं है, which is to be expected. जब हर तरफ लॉकडाउन चल रहा है, इकोनॉमी की हालत ठीक नहीं है, इस समय में एम्प्लॉयमेंट अचानक से कहाँ से बढ़ जाएगा। तो लेकिन इसमें जो पॉइंट MCQ वर्दी पॉइंट है जिसपे कि MCQ पूछा जा सकता है वो ये है कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट आप बताते हैं periodic labour force survey PLFS से, जिसको कि कौन सी एजेंसी निकालती है, तो national sample survey organisation NSSO निकालता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है कि पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे कौन सी एजेंसी निकालती है, तो वो NSSO निकालती है। NSSO कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आती है और वो और कौन-कौन से रिपोर्ट्स निकालती है, हर, हर रिपोर्ट कितने कितने पीरियड में कितने मंथ्स में निकाली जाती है, ये गाइज आपको बिल्कुल अपने फिंगर टिप्स पे याद होना चाहिए। ये 2017 में पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे 2017 में लॉन्च किया गया था after scrapping the earlier employment unemployment survey. इसके पहले एक सिंपल डेटा निकाला जाता था कितने लोग एम्प्लॉयड हैं कितने लोग अनएम्प्लॉयड हैं, पर 2017 में इसको चेंज कर दिया गया और एक लेबर फोर्स सर्वे, ये पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे निकाला जाने लगा। इसमें सिर्फ एम्प्लॉयड है और अनएम्प्लॉयड है से ज़्यादा एक डिटेल में इंफॉर्मेशन आती है, एक डीप डाइव किया जाता है, तो इससे थोड़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती है। आज जो सर्वे का रिजल्ट आया है उसमें अगर देखेंगे तो एक पॉइंट ऐसा निकल के आ रहा है कि women's and rural workers employment showed the most improvement, यानी women's employment and rural, rural workers employment has improved. अब ये इसका एक्सप्लेनेशन इसमें नहीं दिया है रिपोर्ट में कि कैसे ये विमेन और रूरल वर्कर्स की एम्प्लॉयमेंट बढ़ गई, गवर्नमेंट के किन एक्शंस की वजह से बढ़ी है, बट, अ, वो शायद आने वाले दिनों में इस पर और डिटेल में बात होगी। पर आज के लिए यही है कि ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि which of the following is true about the periodic labour force survey, उसमें से आपको ये देखना पड़ेगा। एक पॉइंट शायद उसमें बोल दें कि in the recent report the women's and rural workers employment showed improvement. उसमें जनरली कोई भी सोचेगा कि ये वो सेक्टर्स है जिनकी एम्प्लॉयमेंट जनरली उतनी बढ़ती नहीं है, बट इन्हीं की बढ़ी है, तो ये पॉइंट आप नोट कर लीजिए। और ये पॉइंट कि ये इसके पहले एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट सर्वे आता था EUS, उसको स्क्रैप करके 2017 में periodic labour force survey start किया गया है।
तो ये थी this this was about this news. Moving on to the next news. The next news is hashtag साल भर सिक्सटी। आज एम्प्लॉयमेंट, आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है। फिफ्थ जून को world environment world environment day मनाया जाता है। UPSC प्री में तो नहीं, पर हाँ किसी दूसरे स्टेट पीएससी में बैंकिंग से इस तरह के एग्जाम में ज़रूर पूछ लिया जा सकता है। बहुत ही सिटिंग डक क्वेश्चन है कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब मनाया जाता है या फिफ्थ जून को क्या मनाया जाता है। तो गाइज आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है, तो उससे रिलेटेड एक न्यूज़ है हैशटैग साल भर सिक्सटी। मुझे लगता है सोशल मीडिया में जो कैंपेन्स चल रहे हैं और जो चीज़ें सोशल मीडिया पर वायरल जा रही हैं, आ, आने वाले दिनों में UPSC और बाकी एग्जाम्स में इन सब पे क्वेश्चंस ज़रूर आने वाले हैं। तो बहुत ज़्यादा कोई चीज़ अगर ट्रेंड कर रही है जिस पर लेकर कि सोशल मीडिया से मामला न्यूज़पेपर तक आ चुका है और वहाँ से चालू होकर टीवी न्यूज़ पर भी आ जाए, तो ज़रूर हमको उसका भी ध्यान कर लेना चाहिए। तो क्योंकि देखिए हैशटैग से ही समझ में आ रहा है कि ये ट्विटर पे चलेगा कैंपेन, मामला ट्विटर का है हैशटैग साल भर सिक्सटी, पर TheHindu में इसके ऊपर न्यूज़ आया है, तो इसी से बात इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इसलिए मैंने इसको आज के Current Affairs कवरेज में शामिल कर लिया है। तो देखते हैं कि न्यूज़ क्या है। न्यूज़ है कि एक एनवायरमेंटल कैंपेन है ये हैशटैग साल भर सिक्सटी, जो कि हरिद्वार की रहने वाली बारह साल की एक बच्ची हैं रिधिमा पांडे, उनके द्वारा चालू किया गया है। इसमें क्या होगा, इस कैंपेन के ज़रिए मांग की जा रही है कि शहरों में जो पी एम 2.5 लेवल है, पार्टिकुलेट मैटर 2.5 का जो लेवल है वो 60 के नीचे ही मेंटेन किया जाए, 60 माइक्रोग्राम्स पर क्यूबिक मीटर के नीचे ही मेंटेन किया जाए। मेंटेन किया जाए का क्या मतलब है, ये जो टेबल यहाँ इस न्यूज़ के साथ ही दिया गया है, मैंने यहाँ पर जूम करके आपके लिए इसमें दिया है। आप देखिए मुंबई का डेटा दिया जा रहा है कि पार्टिकुलेट मैटर 2.5 पी एम 2.5 जो है वो लॉकडाउन के 30 दिन पहले 45 था, पर उसके बाद जब से लॉकडाउन लगा है आप देखिए उसकी वैल्यू कैसे एकदम आधी होकर रह गई है, 27.8 और इसके आसपास चल रही है। देन सल्फर डाइऑक्साइड जो है उसका लेवल भी काफ़ी कम था, पर अब बीच में एक, एक बार लगता है थर्ड लॉकडाउन के आसपास कभी हाई भी हो गया था इस तरह से। तो पी एम 2.5 जो है वो सबसे छोटा पार्टिकुलेट मैटर है और उसके ज़्यादा बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, वो इनहेल भी कर लिया जाता है, स्मॉग क्रिएट होता है उसके द्वारा। तो इसके लिए लोगों की डिमांड है कि इसको कम रखा जाए। अभी लॉकडाउन की वजह से कम है, पर इसके बाद भी मेंटेन किया जाए, इंश्योर किया जाए कि ये कम होगा। एक बात इंपॉर्टेंट है कि दुनिया भर में इस तरह का कंसर्न जताया जा रहा है कि जैसे ही ये कोरोना से रिलेटेड लॉकडाउन दुनिया भर में खुलेंगे तो हर देश कोशिश करेगा कि इस दौरान जो इकोनॉमिक लॉस हुआ है, प्रोडक्शन और ट्रेड में कमी आने की वजह से इकोनॉमिक लॉस हुआ है, उसकी भरपाई की जाए। उसकी भरपाई करने के लिए बड़ी ही द्रुत गति से और बहुत ही एकदम पीक लेवल पे प्रोडक्शन और ट्रेड इस तरह के काम, इकोनॉमिक एक्टिविटी चालू कर दी जाएगी, कंस्ट्रक्शन चालू कर दिए जाएंगे।
और क्योंकि इन सब के ज़रिए समाज के एकदम निचले तबके तक भी पैसा पहुंचाया जाता है, तो ये सब काम चालू कर दिए जाएंगे, जिसका कि एडवर्स इफेक्ट एनवायरनमेंट पे पड़ेगा। और अभी इस समय इकोनॉमीज़ की हालत इतनी ख़राब है कि एनवायरनमेंट से रिलेटेड कानून, एनवायरनमेंट से रिलेटेड रेगुलेशंस, इन सबको धता बता दिया जाएगा। इन सब से रिलेटेड कोई अगर कंसर्न उठाएगा भी तो गवर्नमेंट्स भी कहेंगे कि देखो अभी एनवायरनमेंट पे बात करने का समय नहीं है, अभी हमारी इकोनॉमिक्स की हालत ठीक नहीं है। पर एनवायरनमेंट एक ऐसी चीज़ है कि बाकी चीज़ों के लिए एनवायरनमेंट आपका वेट नहीं करेगा। एनवायरनमेंट में कई पॉइंट ऑफ नो रिटर्न्स हैं, एक बार स्थिति ख़राब हो गई तो वो फिर वापस नहीं आएगी। जंगल आप जो काट देंगे वो वापस से उगेंगे नहीं। आप उन्हें ये नहीं बता सकते कि अभी इकोनॉमीज़ की हालत ठीक नहीं है because of corona, तो आप अभी थोड़ा एडजस्ट कर लो, ऐसा होगा नहीं। इस पॉल्यूशन से रिलेटेड जो लोगों को बीमारियां होंगी वो तो अपने आप ठीक नहीं हो जाएंगी। तो यानी इसका मतलब ये है कि हमें इकोनॉमिक एक्टिविटी को बढ़ाना है पर एनवायरमेंटल कंजर्वेशन को ध्यान में रखते हुए। इसी बात पर ध्यान खींचने के लिए ये हैशटैग साल भर सिक्सटी नाम का कैंपेन चलाया जा रहा है, जिसमें कि सेलिब्रिटीज़ और एक्टिविस्ट्स ट्विटर पे, फेसबुक पे प्लेकार्ड्स, पोस्टर्स होल्ड करके अपनी फ़ोटोज़ डालेंगे और इम्पॉर्टेंट जो डिसीजन मेकर्स हैं देश के उनको टैग करेंगे ये डिसीजन इस बात पर ध्यान खींचने के लिए कि पार्टिकुलेट मैटर की जो लेवल है उसको कम रखा जाए। पार्टिकुलेट मैटर क्या होते हैं और P M two point five, P M ten क्या है, इन सब पे आपको पढ़ के रखना चाहिए। ये जो रिपोर्ट हमेशा निकलती है पार्टिकुलेट मैटर की, उसमें कौन-कौन सी गैसेस, कौन-कौन से सब्सटेंस मेंशन किए जाते हैं वो आप देख लीजिए यहाँ पर, और उनका भी लिस्ट आपके दिमाग में रहना चाहिए। ज़रूर क्वेश्चन आ सकता है कि which of the following is the most harmful among the particulate matters that constitute pollution in the air that are responsible for air pollution. एक क्वेश्चन बहुत कॉमन आता है कि इंडोर पॉल्यूशन के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार कौन सी गैस है, वो आर्गॉन है। आप एक बार फिर भी इसको कंफर्म कर लीजिएगा। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से शायद आर्गॉन होता है, रिलीज होता है, आर्गॉन या रेडॉन, तो ये इन दोनों में से कोई एक गैस है उसका आंसर वो आप एक बार ऑनलाइन चेक करके कंफर्म कर लीजिएगा। इस लिस्ट में एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट है, अगर किसी को पता हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता हो तो मैं यहाँ पे पॉइंट आउट कर देता हूँ कि आप देखिए पॉल्यूटेंट्स में जो लास्ट पॉइंट है वो ओजोन का है, O three stands for ozone. तो अब कोई समझ सकता है कि अरे ओजोन के का नंबर बढ़ रहा है तो why is this a cause for concern. Ozone तो हम चाहते हैं कि ज़्यादा हो, हमारी ओजोन लेयर में तो ओजोन कम होके छेद हो गया है जिसको कि हम चाह रहे हैं कि भरे। ओजोन लेयर भरने के लिए कौन सा इंटरनेशनल प्रोटोकॉल है, there is the Montreal protocol, right, जिससे कि रिलेटेड न्यूज़ ये है कि ओजोन लेयर का छेद भर रहा है और जो मॉन्ट्रियल अग्रीमेंट है वो काम कर रहा है। इसके रिलेटेड एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो बहुत landmark, there is the Kigali agreement, there is the Montreal protocol, फिर there is The convention on hydrofluorocarbons, इस तरह से रिलेटेड जो पॉइंट्स हैं, एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो इंटरनेशनल अग्रीमेंट्स हैं, वो किसी भी सीरियस UPSC एस्पिरेंट के एकदम फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, ज़बानी रटा हुआ होना चाहिए। एक बार फिर यहाँ पर बात उठी है तो आप जाके तुरंत से ब्रशअप कर लीजिए उन सारे अग्रीमेंट्स और पॉइंट्स को। एनीवेज, तो बात कर रहा था ओजोन की। ओजोन लेयर जब हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट रहता है तो वहाँ ऑब्वियसली ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सन की यूवी रेज को डिफ्लेक्ट करता है। लेकिन ओजोन जो ज़मीन के पास जो, जो मिलता है वो एक हार्मफुल एयर पॉल्यूटेंट है, क्योंकि इसका लोगों पे और एनवायरनमेंट पे असर ठीक नहीं है। और जो स्मॉग जिसको कहते हैं, जो ठंड के समय बड़े-बड़े शहरों में बताया जाता है कि विजिबिलिटी बड़ी कम है, थोड़ा एक हाथ को दूसरा हाथ दिखाई नहीं दे रहा है, ट्रैफिक कैसे होगा, लोग इसको इनहेल कर रहे हैं, लोगों के लंग्स पे असर पड़ रहा है वगैरह वगैरह, उसका मेन इंग्रेडिएंट ओजोन ही होता है। तो इसलिए ज़मीन के पास अगर ओजोन मिल रहा है तो ये एक कॉज फॉर कंसर्न है। ज़मीन के पास हम नहीं चाहते कि ओजोन मिले, there it is a pollutant, पर एटमॉस्फेयर में ओजोन लेयर में ओजोन हम चाहते हैं कि मौजूद रहे। तो ये एक पॉइंट टू बी नोटेड जैसा पॉइंट था। एग्जाम में पूछा जा सकता है which of the following is the major, uh, ingredient in smog, तो आप उसमें ओजोन देखेंगे तो बिल्कुल मार्क नहीं करेंगे, आप सोचेंगे ओजोन तो एक हेल्पफुल गैस है, ये पॉल्यूटेंट कहाँ है, but ozone near the earth surface is a pollutant. तो ये थी ये news. Moving on to the next news. ये नेक्स्ट न्यूज़ एक छोटा सा पॉइंट है, स्क्रीन की राइट में आप देख सकते हैं। A Pakistani national has been arrested in Indore, Madhya Pradesh with illicit pan masala. एक पाकिस्तान के कोई हैं, वो इंदौर से उन्हें अरेस्ट किया गया है, वो गैरकानूनी पान मसाला लेके घूम रहे हैं। जब से कोरोना से रिलेटेड लॉकडाउन देश में लागू किया गया है तब से ये पान मसाला और टोबैको प्रोडक्ट्स का जो सेल है उसको बैन कर दिया गया है सिंस मार्च 25, क्योंकि उसको खा के लोग यहाँ वहाँ थूकते हैं, जिससे कि कोरोना फैलने की संभावना बढ़ जाती है। और उनके पास से ये इलिसिट पान मसाला सीज़ किया गया है। तो ये तो खैर ये किसी एग्ज़ाम में तो आएगा नहीं कि किसके पास से क्या सीज़ किया गया है और आप करेक्ट ऑप्शन पान मसाला मार्क करेंगे, ये तो नहीं होगा। हाँ, लेकिन जिस एजेंसी ने इन्हें पकड़ा है that is the Directorate General of GST Intelligence. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए, Directorate General of GST Intelligence नाम से ही समझ में आ रहा है, it is a law enforcement agency under Ministry of Finance. GST से रिलेटेड मामलों को इन्वेस्टिगेट करने के लिए नाम से हम क्लियर समझ सकते हैं ये एजेंसी है, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में ही रहेगी। तो it is also it is responsible for fighting tax evasion in India. अगर क्वेश्चन आए which of the following agencies is responsible for fighting tax evasion in India, तो उसका आंसर है डीजीजीआई। उसका लोगो भी मैंने यहाँ साइड में दे दिया है। और earlier it was called the Director General of Anti Evasion, जो कि 1979 में इसको, आ, इसका, इसकी स्थापना हुई थी और बाद में इसका नाम चेंज कर दिया था DG Central Excise Intelligence.
ठीक है, केंद्रीय आबकारी इंटेलिजेंस इसका नाम हो गया था। ये पार्ट ऑफ नेट ग्रिड है। नेट ग्रिड क्या होता है, ये एक पॉइंट टू बी नोटेड है, आप बिल्कुल इसको जाके सर्च करिए। नेट ग्रिड से रिलेटेड क्वेश्चन आराम से किसी भी एग्जाम में आ सकता है। इसी से रिलेटेड दो और एजेंसीज हैं, उनका नाम मैंने मेंशन कर दिया है यहाँ पे। There is a directorate of revenue intelligence, जो कि स्मगलिंग, एक हमारे, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एंटी स्मगलिंग यूनिट है, और सेंट्रल इकोनॉमिक इंटेलिजेंस ब्यूरो। तो ये जो है सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो, जैसे सेंट्रल इकोनॉमिक इंटेलिजेंस ब्यूरो है, ये इकोनॉमिक वॉरफेयर को लेके इन्वेस्टिगेट करती है कि दूसरे देश के लोग हमारे देश के साथ इकोनॉमिक वॉरफेयर तो नहीं कर रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें आ जाता है डंपिंग। डंपिंग क्या होता है, इसको ब्रशअप करके देखिए। दूसरे देश के लोग डब्ल्यू टी ओ अग्रीमेंट्स का इस्तेमाल करके अगर अपना सब स्टैंडर्ड माल ज़बरदस्ती हमारी, अ, इकोनॉमी में आके डंप कर देते हैं तो उसको डंपिंग कहा जाता है, which is against the interest of our economy. और दुनिया का हर देश डंपिंग को लेके काफ़ी सतर्क रहता है। दूसरा इकोनॉमिक ऑफेंस है that is called, uh, industrial espionage, कि उस देश की इंडस्ट्री में बेहतरी करने के लिए हमारे देश की इंडस्ट्री में कोई स्पाइंग तो नहीं कर रहा है, हमारी प्रोसेसेस को, हमारे पेटेंट्स को, हमारे कॉपीराइटेड मटेरियल को हैक करके या बाकायदा इंडस्ट्री को इन्फिल्ट्रेट करके वो गैरकानूनी तरीके से इंफॉर्मेशन हासिल करने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। इंडस्ट्रियल एस्पियोनाज का इल्ज़ाम आजकल बहुत लग रहा है हुआई पे। जो लोग रोज़ न्यूज़ ट्रैक कर रहे हैं उनको पता होगा हुआई फाइव जी के फील्ड में एक लीडिंग, अ, टेक्नोलॉजी कंपनी है, जो कि एक चाइनीज़ कंपनी है। लेकिन अमेरिका और हाल ही में इंग्लैंड, यूके के प्राइम मिनिस्टर ने भी ये बात कही है कि हुआई के ज़रिए, अ, चाइना, अ, इंडस्ट्रियल एस्पियोनाज करता है, हम उसको फाइव जी टेक्नोलॉजी हमारे देश में इम्प्लीमेंट नहीं करने देंगे। इसके, अ, जवाब में कैसे, तो वो नहीं करेगा तो कौन इम्प्लीमेंट करेगा, इसके लिए बोरिस जॉनसन जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने डी टेन नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन बनाने का सुझाव दिया था, जिसमें कि वो चाह रहे थे कि जी सेवन प्लस आपको, अ, South Korea, India and there was one more country, I am I can't remember right now, उस, उसको साथ लेके वो चाह रहे हैं कि बने एक डी टेन नाम का ग्रुप फाइव जी इंप्लीमेंट करने के लिए। ये मैंने सोचा कि इन्फॉर्मेशन आपको रिफ्रेश कर दूं यहाँ पर। तो ये थी news related to D G G I. So moving on to the next news, the news is about India Australia summit. India और ऑस्ट्रेलिया की शिखर वार्ता हुई है। शिखर वार्ता ये एक टर्म है, अक्सर यूज़ होता है समिट मीटिंग। समिट मीटिंग में क्या होता है, दोनों देशों के हेड ऑफ गवर्नमेंट आपस में मिलते हैं। ऐसे मीटिंग्स होती हैं, सेक्रेटरीज मिलते हैं, मिनिस्टर्स भी मिलते हैं, बट समिट मीटिंग में सबसे महत्वपूर्ण फैसले होते हैं। तो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की समिट मीटिंग हुई है। ये समिट मीटिंग दूसरी मीटिंग से अलग क्यों है? क्योंकि ये एक वर्चुअल समिट हुई है। Because of Covid nineteen सब हर तरह की सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं। एक देश से दूसरे देश एक बहुत बड़ा जत्था लेकर आप जाएंगे तो किसी भी तरह की कोई भी डिस्टेंसिंग आप मेंटेन नहीं कर पाएंगे। तो ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यहाँ पर वर्चुअल समिट हुआ है। इस न्यूज़ में बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, मैंने सबके सब हाईलाइट कर दिए हैं। आप देखेंगे कि they the India and Australia are talking about a comprehensive strategic partnership.
After a virtual summit between Prime Minister Narendra Modi and Australian Prime Minister Scott Morrison, who concluded 9 agreements, 9 समझौते हुए हैं, including a mutual logistics support agreement, M L, M L S A. ये जो एम एल एस ए है ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिस पर कि दोनों देशों में अग्रीमेंट हुआ है। उस अग्रीमेंट में क्या है वो आगे न्यूज़ में आएगा। तो they have, uh, issued a joint declaration on a shared vision for maritime cooperation in the Indo Pacific. Maritime मतलब समुद्र से संबंधित, समुद्र और समुद्र के जरिए होने वाले व्यापार से संबंधित इश्यूज को मैरीटाइम कहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि समुद्र से संबंधित जो भी मामले हैं उस पे हमारे और ऑस्ट्रेलिया की जो सोच है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की जो सोच है वो एकदम जॉइंट है, दोनों एक दूसरे से पूरी तरह से सहमत हैं। और ये ऐसा तो इन, आ, ये समुद्र कहाँ से इसको लेके क्यों अचानक बात हो रही है, क्योंकि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया साथ आए हैं चाइना के साउथ चाइना सी में बढ़ते हुए दबाव की वजह से। साउथ चाइना सी मैप में आप देखिए ज्योग्राफी से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, इससे रिलेटेड कौन-कौन से देश कहाँ कहाँ अलाइंड है, नॉर्थ से साउथ करो, अरेंज करो, किस देश की सीमा किस देश से लगती है, यहाँ पर कौन-कौन से स्ट्रेट्स हैं। स्ट्रेट यानी दो ज़मीन की बॉडीज़ के बीच में से जो पानी की बॉडी निकलती है उसको स्ट्रेट कहते हैं, S T R A I T strait. तो कौन-कौन से स्ट्रेट्स हैं ये सारे आपको पूरे रट, रट लेने चाहिए, ज़रूर एग्जाम में आएंगे। तो उनसे रिलेटेड साउथ चाइना सी में चाइना के बढ़ रहे अग्रेशन से रिलेटेड मामलों की वजह से ही इंडिया और ऑस्ट्रेलिया एक तरह से एक दूसरे के नज़दीक आए हैं, इसलिए ये मैरीटाइम, अ, कोऑपरेशन की बात यहाँ पर हो रही है। तो अब, अ, अगला उन्होंने बोला है कि जो उन दोनों देश हैं वो यूएन क्लॉज का समर्थन करते हैं। UN clause is United Nation Convention on the Law of the Sea, यानी कि समुद्र में किसी देश से कितनी दूरी पर, अ, दूरी तक उस देश की सीमा चलती है। तो 12 नॉटिकल माइल्स, एक देश की ज़मीन से 12 नॉटिकल माइल्स दूर तक उस देश की समुद्री सीमा मानी जाती है। ऑल्सो, अ, किसी भी देश के ज़मीन की सीमा से 300 मील दूर तक, 300 माइल्स दूर तक, अ, उस देश का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन EEZ माना जाता है कि इस 300 माइल्स की दूरी तक में कोई भी अगर मान लीजिए खनिज पदार्थ मिलता है, मिनरल्स मिलते हैं समुद्र के अंदर से, ऑयल निकल आता है मान लीजिए, तो वो उस देश का, जिस देश की सीमा से ये 300 माइल्स की दूरी पर ये, अ, एरिया पड़ रहा है, वो उस देश के परव्यू में आएगा कि वो वहाँ जाकर खुदाई करके उसको हार्वेस्ट कर सकता है। और भी इस तरह के बहुत सारे अग्रीमेंट है कि स-, और जो, जो ज़मीन किसी को बिलोंग नहीं करती है वो इंटरनेशनल एरिया है, वहाँ पर अगर कोई खनिज पदार्थ मिले तो उसको कौन माइन करेगा, उस पर किसका अधिकार होगा, और भी इस तरह की चीज़ें हैं। They all constitute UN clause. China पे इल्ज़ाम लगता है कि चाइना यूएन क्लॉज को नहीं मानता है। कई चीज़ों में चाइना कहता है कि हम अपनी सोवरेनिटी किसी यूनाइटेड नेशंस के अग्रीमेंट को सीड नहीं कर सकते, उसको हैंडओवर नहीं कर सकते। साउथ चाइना सी बहुत सारे कारणों से चाइना के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक तरह से चाइना की लाइफलाइन है साउथ चाइना सी। चाइना वहाँ पर आर्टिफिशियल आइलैंड्स बना के अपना एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बढ़ा रहा है, यानी सिर्फ 300 मील दूर नहीं, अपनी सीमा से काफ़ी दूर तक उसने आर्टिफिशियल आइलैंड बना दिए हैं। और अब वो कह रहा है उन आइलैंड से, उन आइलैंड से आप 300 मील दूर का डिस्टेंस करिए कैलकुलेट और बोलिए कि वहाँ तक हमारा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। और उस रीजन में जो दूसरे देश हैं जैसे कि वियतनाम वगैरह, तो उनको चाह रहा है कि वो उनके राइट्स ना दे, जो कि गलत है। इसको लेके बहुत ज़्यादा विवाद है। पिछले 3-4 सालों से UPSC aspirants UN clause, South China Sea और इससे संबंधित मामलों को ब्रशअप करते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं और एग्जाम्स में क्वेश्चन भी आते जा रहे हैं, पर ये इशू है कि रिजॉल्व हो ही नहीं रहा है। तो इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैंने यहाँ स्लाइड में मेंशन कर दिए हैं। देखिए, सबसे पहला है म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट अग्रीमेंट। इसको आपको जाके ब्रशअप करना चाहिए किन किन देशों के साथ लॉजिस्टिक सपोर्ट अग्रीमेंट इंडिया का है। बेसिकली इसमें यह है, लॉजिस्टिक्स यानी क्या, यानी हमारे देश के जहाज़ जो हैं, नेवल वेसल्स या वो वेसल्स जो कार्गो लेके जा रहे हैं, वो आपके देश के पोर्ट पे जाके डॉक कर सकते हैं किसी भी वजह से, वहाँ जाके रिफ्यूल कर सकते हैं रिलीफ ऑपरेशन वगैरह के लिए, और इस तरह से या, या पैसेज दिया जाएगा, आपका वेसल आएगा तो हमारे देश से उसको जाने दिया जाएगा। इस तरह के ये सपोर्ट अग्रीमेंट है जो कि आप समझ सकते हैं कि पीस टाइम में तो इसके बहुत यूजेस हैं, बट मोस्टली इसको एक तरह से वॉर टाइम के लिए ही देखा जा रहा है कि अगर ऐसी कोई सिचुएशन नेवल दूसरे चाइना के साथ नेवीज़ का टेंशन हो जाता है अगर, तो ऑस्ट्रेलिया की नेवी नेवल वेसल्स इंडिया के पोर्ट पे आके रिफ्यूल कर सकते हैं, सामान उतार सकते हैं, उठा सकते हैं और उस तरफ जा सकते हैं। किन किन देशों के साथ इंडिया का ये अग्रीमेंट है, आप उनकी लिस्ट बना लीजिए, याद कर लीजिए, MCQ आ सकता है किन किन देशों के साथ इंडिया का लॉजिस्टिक सपोर्ट अग्रीमेंट है। इन एक और MCQ वर्दी पॉइंट है जो कि न्यूज़ में दिया नहीं है, मैं आपके लिए लेके आया हूँ। Indo Australian joint naval exercise हुआ इस साल, उसका नाम ऑस इंडेक्स दिया गया। किन किन देशों के आपस में जो मिलिट्री एक्सरसाइजेज हुए इंडिया के साथ, उसके क्या क्या नाम थे, ये UPSC प्री में जनरली नहीं आता है, आ सकता है अगर बहुत इंपॉर्टेंट हो तो आ सकता है, जनरली नहीं आता है, पर बाकी पीएससी एग्जाम्स में, स्टेट पीएससी वगैरह में ज़रूर आता है एक नया क्वेश्चन इससे रिलेटेड। तो इसको तो आप याद ही कर लीजिए, ऑस इंडेक्स बहुत आसान नाम है ये। और 2016 से 2018 इंडियन और ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री के बीच में जॉइंट एक्सरसाइजेज हुए, उसका नाम ऑफ्ट्रा हिंद रखा गया। ये था, ये था मामला। और एक इस न्यूज़ से इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ब्रशअप कर लेना चाहिए, it is about the Quad, Q U A D Quad, जो कि है quadrilateral security dialogue between India, Australia, Japan and the US. India, Australia, Japan और यूएस, ये तीन, ये चारों के चारों सिर्फ चाइना से परेशान होकर एक साथ आ रहे हैं। साउथ चाइना सी में चाइना की बेलिजरेंस से परेशान होकर जो है एक तरह से साथ आके इन्होंने एक डायलॉग के लिए फोरम बनाया है और एक साथ मिलकर हम कैसे चाइना की इस प्रॉब्लम से डील करें, ये आपस में कॉन्वर्सेशंस करते हैं, तो उसको क्वाड कहा जाता है या क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। क्वेश्चन आ सकता है क्वाड के मेंबर कौन-कौन से देश हैं, तो ये है। और plus two plus two, two plus two meetings, two plus two, uh, dialogue बहुत सारे देशों के साथ इंडिया का हो रहा है, इंडिया और यूएस के साथ, इंडिया का यूएस के साथ होता है टू प्लस टू डायलॉग, और अब ऑस्ट्रेलिया के साथ भी बात हो रही है कि two plus two format of bilateral meetings की जाएंगी। तो उसमें टू प्लस टू क्या है कि हमारे देश के दो मिनिस्टर्स, डिफेंस और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर्स, आपके देश के डिफेंस और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर्स के साथ मिलकर डायलॉग करेंगे। यानी कि देखिए हमारी विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री जो है वो एक माना जा रहा है कि इन दो, इन दो एरियाज में हम दोनों के बीच में, इंडिया और यूएस, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, इस तरह से इन दोनों के, अ, इन दोनों देशों के बीच में अग्रीमेंट हम करना चाहते हैं। तो ये दोनों ही मंत्री आपके उन दोनों मंत्रालयों के मंत्रियों के साथ मिलके समिट मीटिंग करेंगे, बातचीत करेंगे, बायलैटरल डायलॉग करेंगे। तो टू प्लस टू का मतलब ये है। किन किन देशों के साथ इंडिया का इस तरह का डायलॉग चलता है वो आपको ब्रशअप करके रख लेना चाहिए, एग्जाम में बहुत आसानी से आ सकता है। और यूएन क्लॉज जो है इसके बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है। तो ये थी about India Australian summit. Moving on to the next news, Vande Bharat mission के बारे में न्यूज़ आई है। वंदे भारत मिशन क्या है? अलग-अलग देशों में कोरोना की वजह से जो भारतीय फंस गए हैं तो उनको जो ज-, समुद्री जहाज़ के द्वारा, प्लेन के द्वारा, बाई रोड, ट्रेन वगैरह से भी लेके जो आया जा रहा है। आ, नेपाल, भूटान वगैरह से बाई रोड लोगों को रेस्क्यू किया गया है, ऐसा न्यूज़ में मेंशन किया है। तो कोई ये ना सोचे कि बाई रोड कहाँ, कहाँ से लोगों को ले आए, तो न्यूज़ में मेंशन किया गया अबाउट बाई रोड, अ, रेस्क्यू। तो इसके बारे में गवर्नमेंट ने ये डेटा रिलीज़ किया है। ये अब जो है इंडिया का सबसे बड़ा इवैक्यूएशन ऑपरेशन बन जाएगा। इसके पहले का सबसे बड़ा इवैक्यूएशन ऑपरेशन कौन सा था? वो जो आपने स-, अ, अक्षय कुमार की एयरलिफ्ट मूवी में देखा था, जिसके बारे में उसका पोस्टर भी मैंने यहाँ डाल दिया है कि आपको याद आ जाए। वो था कि गल्फ़ में जब, अ, अ, इराक पे हमला हो गया था, जब इराक ने कुवैत पर हमला कर दिया था 1990 में, तब एक लाख छिहत्तर हज़ार, one lakh seventy six thousand Indians को एयरलिफ्ट किया गया था एयर इंडिया के द्वारा। तो अब आप देखेंगे कि वंदे भारत मिशन में अब तक ऑलरेडी 1 लाख से ऊपर लोगों को रेस्क्यू किया जा चुका है और टोटल जो है 3,48,000 से भी ज़्यादा, ये नंबर जो मैंने लिखा है उसमें एक ज़ीरो छूट गया है, तो 3,48,000 से भी ज़्यादा इंडियंस ने रजिस्टर किया है रेस्क्यू होने के लिए। जाहिर बात है कि सबको रेस्क्यू कर ही लेगी गवर्नमेंट। तो तब आप देखेंगे कि ये जो 1,76,000 का आंकड़ा है कहीं पीछे छूट गया और वंदे भारत आज तक का इंडिया का सबसे बड़ा इवैक्यूएशन का मिशन बन गया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमेशा अपने जो एक्सपैट्स हैं, इनको एक्सपैट कहते हैं, जो हमारे देश के लोग दूसरे देशों में रहते हैं उन्हें एक्सपैट्रियाट या एक्सपैट कहा जाता है, जो नॉन रेसिडेंट इंडियंस हैं वगैरह। और ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये जो वगैरह मैंने बोला इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स शामिल हो जाते हैं। People of Indian origin, P I O and the O C I card जिनके पास है, Original, original citizens of India, overseas citizens of India card जो है, OCI card, OCI, PIO, NRI, expat, इन सब की डेफिनेशंस आपको क्लियर होनी चाहिए। इनमें कंफ्यूज करते हुए क्वेश्चन आसानी से आ सकते हैं कि क्या हर एक्सपैट एक पीआईओ है या हर पीआईओ एक एक्सपैट है, इस तरह के क्वेश्चंस। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमेशा अपने एक्सपैट्स को रेस्क्यू करती है और उनके लिए हमेशा रेडी रहती है। उसका एक इंपॉर्टेंट कारण ये भी है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा बाहर से अपने देश में रेमिटेंस जो भेजा जाता है वो इंडियन एक्सपैट्स के द्वारा इंडिया में भेजा जाता है। यानी हर देश के कई लोग देश के बाहर काम करते हैं और जब वो देश के बाहर काम करते हैं तो वहाँ से वो पैसा घर भेजते हैं, जिससे हमें विदेशी मुद्रा, बहुत इंपॉर्टेंट विदेशी मुद्रा मिलती है। तो इसमें सबसे बड़ी संख्या भारतीयों की है, यानी सबसे बड़ा अमाउंट भारत के ही एक्सपैट्रिएट्स विदेशों से भारत में भेजते हैं। तो वो हमारे लिए ऐसे तो इंपॉर्टेंट हैं ही, गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपने हर सिटीज़न का ध्यान रखना, पर इकोनॉमिकली भी वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसलिए हर समय आप देखेंगे कि यमन में जब वॉर हो गई या इस तरह की और भी गल्फ कंट्रीज़ में, मिडिल ईस्ट में कहीं भी कुछ हुआ तो government of India promptly military का इस्तेमाल करके अपने लोगों को रेस्क्यू करती है। अलग-अलग देशों में जो हमारे लोगों को वहाँ से ले, वहाँ से लेके आते हैं तो उन जो प्रोजेक्ट्स हैं उनका नाम क्या है वो इम्पोर्टेंट हो जाता है, अक्सर पी, अ, स्टेट, अ, पीएससी में पूछ लिया जाता है, तो वो आपको क्लियर रहना चाहिए। This was about this news. Moving on to the next news. जो टिडबिट्स हैं, छोटी-छोटी पॉइंट्स हैं जिनसे रिलेटेड MCQ बन सकते हैं, वो मैं लेके आया हूँ। एक आर्टिकल आया है TheHindu में अबाउट एम्ब्रेसिंग ऑल्टरनेटिव प्रोटीन। दुनिया भर में बात हो रही है कि जो लार्ज स्केल पे लोग मीट खाते हैं, अ, दुनिया भर में, उसकी वजह से क्या होता है, एक फैक्ट्री के लेवल पे जानवरों को पाला जाता है। यानी फैक्ट्री जैसा आप समझिए गाय हो गई और भी इस तरह के जो जानवर हैं जिन्हें लोग खाते हैं तो उनको पाला जाता है, उनको फ-, फैक्ट्री में फार्म किया जाता है, ऐसा समझिए। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा वो खाते क्या हैं, वो तो चारा ही खाते हैं, यानी वनस्पति खाते हैं, वेजिटेशन खाते हैं। उसके लिए बहुत ज़्यादा वेजिटेशन चाहिए और उसका लेवल इतना है, आप समझिए कि अमेज़न के रेन फॉरेस्ट जो हैं उनको काटा जा रहा है, वहाँ जला जला की जगह साफ़ की जा रही है ताकि उन गायों को खिलाने के लिए चारा उगाया जा सके जिनको कि बीफ इंडस्ट्री ने पाला हुआ है, जिनका मीट फिर प्रोसेस करके पैकेट करके बेचा जाएगा। तो ये इसकी वजह से जंगल काटे जा रहे हैं और ये जानवरों को जो पाला जाता है गाय वगैरह, ये ग्लोबल वार्मिंग में भी आ, कंट्रीब्यूट करते हैं। तो इसकी वजह से दुनिया भर में काफ़ी सालों से ये मुहिम चल रही है कि भाई मीट का कंजम्पशन कम हो, क्योंकि उसकी वजह से ग्लोबली एक तरफ तो, अ, अ, गाय वगैरह जो जानवर हैं वो मीथेन गैस, अ, एग्ज्यूट करते हैं, जिससे कि ग्लोबल वार्मिंग, अ, की सिचुएशन ख़राब होती है, प्लस उनको चारा खिलाने के लिए यहाँ पर रेन फॉरेस्ट काटे जा रहे हैं, तो, तो डबल मार पड़ रही है एनवायरनमेंट को इसकी वजह से।
उसका क्या सॉल्यूशन निकाला जाए। बीच में काफ़ी समय तक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और इस तरह के लोग ये बयान दे रहे थे कि कीड़े खाने चाहिए, कीड़ों में बहुत प्रोटीन होता है और कीड़े बहुत मिलते हैं, इस तरह की बातें बहुत समय से यूनाइटेड नेशंस कर रहा है। तो ये आर्टिकल देख के मुझे भी यही लगा कि ऑल्टरनेटिव प्रोटीन मतलब ये फिर वही बोल रहे हैं कि कीड़े खाओ, लेकिन इसमें ऐसा नहीं बोला है। ऑल्टरनेटिव प्रोटीन जो है ये बहुत तरह तरह के प्लांट बेस्ड या फूड टेक्नोलॉजी ऑल्टरनेटिव्स हैं जो कि एनिमल प्रोटीन के ऑल्टरनेटिव्स हैं। तो ऑल्टरनेटिव प्रोटीन में क्या-क्या आता है या ब्रशअप कर लीजिए ज़रूर, एग्जाम में क्या पता घूमते फिरते पूछ ले आपसे। दूसरा पॉइंट है अबाउट मोराटोरियम। मोराटोरियम यानी सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया है कि बीच में जो तीन महीने के लिए बोला गया था आप अपने बैंक लोन की ईएमआई नहीं देंगे तो चलेगा, उसको तीन महीना और एक्सटेंड कर दिया गया है। पर बैंकों ने बोला कि उस समय का इंटरेस्ट तो लगेगा, भले आप अभी मत दीजिए बाद में लेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई अगर आप इंटरेस्ट ले ही रहे हो तो फिर क्या मतलब निकला कि आपने किसी को रिलीफ कहाँ दिया, वो तो इंटरेस्ट तो लग ही गया, आप मत लेते इंटरेस्ट उनसे। तो इससे रिलेटेड ये टर्म बार बार न्यूज़ में आ रहा है मोराटोरियम। मोराटोरियम का मतलब होता है it refers to the period of time during which you do not have to pay on an E M I on the loan taken. The period is also known as E M I holiday. जिस दौरान आपको ई एम आई नहीं देना है, आपको एक छुट्टी मिल गई है, ई एम आई हॉलीडे मिल गया है, उसको मोराटोरियम कहते हैं। इसकी डेफिनेशन आराम से एग्जाम में पूछी जा सकती है, आपको याद रहनी चाहिए। फिर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंडिया ने बताया है कि फिफ-, डॉलर फिफ्टीन मिलियन इंडिया देगा वैक्सीन अलायंस को, जिसका नाम है गैवी। तो सवाल उठता है गैवी क्या है? Gavi is the vaccine alliance in it is a public private global health partnership. दुनिया भर में गरीब देशों में बच्चों को जो वैक्सीन दी जाती है, पोलियो और इस तरह की जितनी बीमारियों की वैक्सीन दी जाती है, गरीब देशों में शायद उतनी नहीं दे, आ, दे पा रहे हैं। तो कई बीमारियाँ जो अब डेवलप्ड कंट्रीज़ में बच्चों को होती ही नहीं हैं, गायब हो चुकी हैं, उनसे भी गरीब देशों में, अफ्रीका जैसे, अ, कॉन्टिनेंट के कई देशों में बच्चे आज भी मर रहे हैं क्योंकि उन्हें वैक्सीन या टीका नहीं दिया जा पा रहा है। उन देशों की सरकारों के पास उतने पैसे नहीं हैं इस तरह की मुहिम चलाने के लिए। तो ये एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है जिसके फाउंडर कौन है? Bill and Melinda Gates foundation. Bill Gates दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं, माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं, तो उनके पास बहुत पैसा है, वो इस तरह के सोशल वर्क काफ़ी करते रहते हैं। अपनी वाइफ के साथ मिलके Bill and Melinda Gates foundation उनके द्वारा बनाया गया एक एनजीओ है। तो वो दूसरे देशों की सरकारों के साथ मिलके, सरकारों के साथ कैसे, देखिए ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, सिर्फ और सिर्फ बिल गेट्स का ये इनिशिएटिव नहीं है, गवर्नमेंट्स भी इसमें इन्वॉल्व हैं। तो देखिए इंडिया ही उसमें जैसे पंद्रह मिलियन डॉलर दे रहा है कि गरीब देशों में वैक्सीन के लिए हम दे रहे हैं। इसका नाम है गैवी, इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। जेनेवा में अक्सर यूनाइटेड नेशंस की बहुत सारी बॉडीज़ का हेडक्वार्टर रहता है, गैवी का भी हेडक्वार्टर वहाँ पर है और गैवी एक वैक्सीन अलायंस है, तो ये आपको याद रहना चाहिए। तो ये thank you guys, ये थी आज की न्यूज़। मुझे उम्मीद है आपको मेरा आज का Current Affairs का कवरेज अच्छा लगा होगा और स्टैटिक से रिलेटेड जो जो पॉइंट्स मैंने ब्रशअप करने का बताया उनको तुरंत आप देखने के साथ ही <clears throat> brush up कर लेंगे। तो गाइज प्लीज़, मेरा ये नया चैनल है, मेरा नया इनिशिएटिव है आपके लिए, मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और मुझे बताइए कि और किस तरह की Current Affairs से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, किस तरह की वीडियोस आप मेरे चैनल पे देखना पसंद करेंगे। पॉलिटी और इससे रिलेटेड और बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं बहुत जल्द आप सबके लिए मेरे चैनल पर लेके आने वाला हूँ। तो थैंक यू गाइज, मिलते हैं कल।